हेलो दोस्तों, आपको हम प्लास्टर के बारे में ऐसी 4 इंपॉर्टेंट बातें बताने वाले हैं जो कि आपका जो प्लास्टर ना तो कभी खराब होगा और ना ही कभी वो क्रैक मारेगा, ना ही उसके अंदर से कोई पोपड़े वगैरह निकलेंगे भविष्य में, ना ही इसमें से कभी कोई रेत गिरने वाली है। अगर आप हमारी ये 4 बातें अगर इसमें यूज करते हो तो आपका जो प्लास्टर है काफी हद तक मजबूत हो जाएगा। बहुत सारे जो मिस्त्री हमारे ठेकेदार है जो मतलब कि इसमें बहुत छोटी छोटी गलतियां कर देते हैं, कुछ मकान मालिक गलतियां कर देते हैं, उसके कारण से क्या होता है कि प्लास्टर या तो क्रैक मार जाता है या फिर उसके अंदर से पोपड़े निकलने लग जाते हैं या फिर उसके अंदर से रेत खिरने लग जाती है। तो दोस्तों प्लास्टर करते समय आपको क्या करना है, जब भी आप कोई दीवार पे प्लास्टर करते हो, नंबर 1 दोस्तों, आप जब भी आप कोई दीवार पे प्लास्टर करते हो तो उसकी जो तराई है कम से कम 2-3 दिन पहले से ही तराई अच्छे से हो जानी चाहिए, जो कि ईंट वो अच्छे से गीली हो जाना चाहिए। वो ईंट अगर अच्छे से गीली होगी तो आपका जो प्लास्टर है वो एकदम से नहीं सुखाएगा, और अगर प्लास्टर एकदम से सुखा गया तो भी आपके प्लास्टर की पकने की वो चांस नहीं रहेगी। और नंबर 2 दोस्तों, जब भी आप कोई प्लास्टर का माल बना रहे हो तो उसको 1 घंटे के अंदर ही आपको यूज करना होगा। अगर आपने उसमें ज्यादा समय लगाया तो भी आपका प्लास्टर कमजोर रहेगा। और नंबर 3 दोस्तों, आपको उस दीवार पे सीमेंट का घोल जरूर लगाना। कोई भी दीवार पे आप जब प्लास्टर फर्स्ट टाइम करते हो तो उसमें सीमेंट का घोल लगा के फिर ही प्लास्टर करें। और नंबर 4 दोस्तों, आप जब प्लास्टर करने के बाद में उसके एक दिन बाद में, अगर गर्मियों का मौसम है तो उसमें कम से कम 2 से 3 दिन तक 2 से 3 बार उसमें मतलब तरिया करें, और तराई उसके अंदर मतलब कम से कम 10 से 12 दिन तक कंटिन्यू 2-3 बार उसमें करते रहें। ऐसा अगर आप करेंगे तो आपका जो प्लास्टर है वो काफी हद तक मजबूत हो जाएगा। और अगर आप हमारे वीडियो पे नए हैं तो प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करें। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ना बेल आइकन को दबा लें, जिससे हम आपके लिए ऐसे ही नए कंटेंट और यूएसबी कंटेंट लाते रहें, क्योंकि हम आपके लिए काफी मेहनत करते हैं दोस्तों। तो प्लीज दोस्तों लाइक जरूर करें। धन्यवाद।